नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का इस्टेटी विद्ग्यान प्रकास में LTE grade के लिए GS के तिसरे mock test में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है according to exam pattern and syllabus जैसा की आयोक के द्वारा LTE grade exam के प्रोवाइड कर आ गया था इसके पहले दो mock test चैनल पर upload हो चुके हैं अगर आपने उनको वाच नहीं किया है तो जल्दी से देख लिजिए link वीडियो के description में दिया जा रहा है तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं लेकिन उसके पहले अगर आप चैनल पर भली बार हैं तो आपसे एक निवेदन है कि वीडियो के ठीक नीचे ये subscribe का लाल बटन आपको दिख रहा होगा इसको आप प्रेस कर दीजिए और इसके बाद बेल आइकान को प्रेस करना मत बुलेगा अगर आप लोगों में से करी लोग ऐसे भी हैं जो पुराने माई subscriber हैं तो उनसे भी निवेदन है तो बेल आइकान को on कर लें ताकि रियल टाइम नोटिफिकेशन आप तक बहुँ सके तो आए सुरू करते हैं इस तीसरे माउक्टेश को पहला सवाल है हिस्ट्री से कबीर और धर्मदास के मद्य संबादों के संकलन का सिर्शक कौन सा है देखेए ये पहला सवाल है मैं नियमा को बता देता हूँ मैं सभी सवालों को वीदा ओप्सन आपके साहरे में रखूंगा और आपको तुरंद गिस कर लेना होगा कि आपको कौन सा विकल्ब सही है ठीक है और तुरंद आपको लोट कर लेना होगा, जो भी गलग आपको सही लगता है, ततकाल बाद में आपको सही उत्तर दूँगा, और अगर आपका जवाब सही है, तो आप सही का निसान लगाईएगा, गलत है तो गलत का निसान लगाईएगा, सही का मतलब हुआ एक अंग, और आपके एक त्याई अंग काट लिए गए हैं तो इस तरीके से आप पूरे जोई इस मॉक्टेश को कम्प्रीट कीजिए पहला सवाल है कबीर और धरंदास के मद्य संबादों के संकलन का सिर्शक कौन सा है ओके चली देखते हैं अगला सवाल दूसरा सवाल है अमीर खुसरो का जन्म कहा हुआ था और यहाँ पे सही जबाब है आपका आप्सन C एटा में जन्म हुआ था किसका अमीर खुसरो का और इनके जो पिता थे वो पाटिपाली एक तुर्क परिवार थे पाटिपाली नाम गाउं में इनका जन्म हुआ था सुल्ता नसुर्दिन महमूद के सासनकाल में भारत आकर बस गये थे और खुसरो जीवन के प्रारमी काल से ही बहुत प्रत्वासाली इवन गुडवान बेक्ती थे इन्होंने प्रारम में एक दरवारी कभी के रूप में अपना जीवन प्रारम किया था और लगभग 50 वरसो तक विभिनित बंसो तता सुल्तानों का उत्थान पतन देखते रहें किसने भारती राष्ट्री कांग्रेश्ट पर प्रार्धना याचना तता वीरोत की जाज़ेटी करने का आरोप लगाया था और इसका सई जबाब होगा ऑप्शन B बाल गंगाधर तिलक तो आपको प्र वेलेंटाइन सिरोल ने बाल गंगाधर तिलक को भारती असांती का जनक माना था बाल गंगाधर तिलक का जन्म हुआ था कोंकर तटके रतनागिरी नमक गाउं में और ये उच जाती कि चितपावन ब्राहमन थे इनका जन्म हुआ था 23 जुलाई 1856 को और 1856 को इनका जन्म 1857 की उसके ठीक एक वर्स पहले चीजों को इस तरीके से कर आप रिलेट कर लेंगे तो चीज़ें आपको भूलेंगी नहीं ये बात आप याद रखना ठीक है किसने कहा था दरो दिवार पर हस्रत की नजर करते हैं खुसरो अहले वतन हम तो सफर करते हैं A. असफाक उल्ला असफाक ये नजम है उन्होंने फासे से पहले इस नजम को गाया था असायोग आंदोलन के दवरान विदिसी वस्तरों के जलाय जाने पर किसने महात्मा गाधी को लिखा था यह निश्ठूर बरबादी है अब भुगोर के कुछ बसन है पारिसितिक तंत्र में उच्चतम पोशन अस्तर किसको प्राप्त है और A. साकाहारी को B. मांसाहारी को C. सर्वाहारी को D. अपगटक को और इसका सई जबाब होगा ओप्शन C. सर्वाहारी को पारिसितिकी तंत्र में जैगघटकों के दो प्रमुक वर्ग हैं उत्पादक और उपभोगता यह आप जानते हैं जो भौतिक परियावरान से अपना भोजन स्वैंग बनाते हैं उनको क्या कहते हैं उनको कहते हैं स्वपोशित ठीक हैं और हरे पोधे प्राथिभी कुतपादक माने जाते हैं क्योंकि वे प्रकास अंसलेस्टन के द्वारा अपना भोजन प्राप्त करते हैं वो इस सर्वाहारी गुर्प को ही प्राप्त होता है ठीक है तो आप्सन सी आपका सही है भारत में सोयाबीन का अग्रणी उत्पादक राज इकाउन सा है सोयाबीन के अधीन चित्रफल और उत्पादन दोनों की दिश्टिश से मध्रणी प्रतहम है अभी भी सोयाबीन के कुल चित्रफल का 88% जो है ये मध्रणी प्रणी जहां से कुल उत्पादन का 65% ये मध्रणी प्रणी प्रात होता है तो विकलपों में से option B आपका सही है धौला धार स्रेणी की प्रमुख जनजाती कौन सी है अबोर बी गद्दी सी लेपचा और डी थारू तो देखें जनजातियों से समदित सवाल लोग सिवा आयो की परिक्षा में अक्सर पुशे जाते हैं और जितनी भी जनजातियां है उनको आप अवसे याद रखेगा नोटबूग में नोट कर लेजिएगा और यहाँ पर सही जवाब क्या होगा यह आपको बताना है और आपके लिए सही जवाब है option B गद्दी गद्दी जो है यह जनजातियों जो की धोराधास रेणी की प्रमुख जनजाति मानी जाती है कौन सी कैस वाब मंदल में अमली वर्षा के लिए जिम्मेदार है तो यहाँ पर चार गैसे हैं S2, S04 की वर्षा होने लगती है यह अमली वर्षा होती है एसडिक होती है और इसके विज़से काफी जो है नुकसान होता है ठीक है सामान रुप से भारत में प्रती 5 वर्ष के बाद बित आयो के नियुक्ति की जाती है और इसके लिए अनुच्छे 280 में वड़न किया गया है तो यह आप याद रिखिएगा अब यहाँ पे देगा विकल्प है option A. राज्यों की बित्ती इस्थिती निर्धारित करने के लिए और सही विकल्प भी आपका option D है समिधान सबादवारा भारती समिधान को स्विक्रित कब किया गया था? A. 15 अगस्त 1947, B. 30 जून 1948, C. 26 नूम्बर 1949 और D. 26 जून्वरी 1950 और सही जवाब आपका है क्या? option C. 26 नूम्बर 1949 नेक्स्ट भारती समिधान का कौन सा भाग समिधान की आत्मा कहा जाता है? देखे इसके बारे में बहुत सारे अभरतियों के मन में मद्वेद रहता है तो मैं आपको बता देता हूँ, आज के बाद आप बिर्ग्रू कर जो में मत रहेगा समिधान का जो अनुच्छेद 32 है जो कि समबैधानिक उपचारों के अधिकार से संबनी थे इसी को डाक्टर B.R. अमेटकर ने भारती समिधान का हिर्दे और आत्मा स्विकार किया है तो यह आप हमेशा याद रखेगा काफी important प्रसन है और बहुत बार उचा भी गया है अब आते हैं कुछ सवाल economic से अमेरिका से sale gas की पहली खेप भारत में कौन से terminal पर पहुँची है चार विकल्प हैं A. हसीरा terminal, sale limited गुजरात B. कोची terminal और petronate LNG limited केरल C. है दाभूल टर्मिनल गेल महाराष्ट और D. है दाहिज टर्मिनल पेट्रोनेट LNG limited गुजरात और सही जवाब क्या होगा आपका दाभूल टर्मिनल गेल महाराष्ट ठीक है यह option C आपका यहाँ पे सही होगा next है किस सिख्च गुरू की जैनति के उपलच में सरकार ने रुपे 350 का इस्भीत सिख्धा जारी किया है देखिए जो इस्मृत सिक्के होते हैं वो प्रेशलान में नहीं होते हैं उन्हें जारी किया जाता है सिर्फ किसी विशेज घटना किसी विशेज व्यक्त को याद करने के लिए ठीक है तो यहाँ पर सही जवाब क्या होगा ओप्शन ए गुरु गोविन सिंग बी गुरु अर्जुन दास सी गुरु अमर्दास डी गुरु अंगद देखिए बहुत अधिक डीप ड्याख्या मने कर पा रहा हूं क्योंकि करण यह होता है कि आप लोगों में से कई सारे लोग कमें और रूपे साड़े थीन सो का इस्वित सिक्खा जारी किया है और इंडिया के विकल्पों में सही विकल्प आपका है option A, गुर्गोबिन सिंग की जहनती के उपलक्ष में, गुर्गोबिन सिंग की ये 350 वी जहनती थी, इसलिए 350 रुपे का सिक्खा जो है, वो जारी किया गया था, इस सिक्खे का वजन था 35 ग्राम, ठीक है, और इस सिक्खे की खास बात क्या थी, ये भी आप जान लेजिए, इस सिक्खे में जो 50 प्रस्त था वो चांदी रखा गया था, चांदी ठीक है, और उसके बाद 40 प्रस्त था वो ताबा था, और बाकी जो 5 प्रस्त निकल था, और 5 प्रस्त जस्ता का प्रियोग या गया था, नेक्स्केशन है, भारती प्रति अस्परधा आयोग ने, किस गेस्ट कर लिया होगा और यहां पर सही जवाब है आपका option B Google पर 1.36 करोन रुपए का जुर्माना लगाया गया है भारती प्रति असपर्धा आयोग के द्वारा अटल पेंशन योजना की सुरुवात कब होई थी इस पेंशन योजना के बारे में आप वेल नोन है और इसकी ब्याख्या करने को सकता नहीं है सिर्फ आप बताईए कि इसकी सुरुवात कब होई थी A. वर्स 2014 में B. 2015 में C. 2016 में और D. 2018 में और इसका सही जवाब होगा option B वर्स 2015 में योजना सुरू की गई थी ओके अब आते हैं next question पे अगला सवाल है घाओ के भरने में कौन सा विटामिन सहायक होता है A. विटामिन A. B. विटामिन B. C. विटामिन C. याफिर D. विटामिन D. ओके और यहाँ पे आपका सही जवाब क्या होगा सही जवाब है आपका यहाँ पे option C. विटामिन C. इसका एक नाम और भी होता है इसको ascorbic acid के नाम से भी जाना जाता है विटामिन C जो होता है यह घाओ भरने में सहायक माना जाता है ठीक है किस फल में लोहा, आइरन, लोह प्रचुर मात्रा में पाया जाता है A. जामुन, B. करोंदा, C. लोकाट, या फिर D. अमरूद, ठीक है तो यह सवाल जो था, यह आरो, ए आरो की परिच्छा में पूछा गया था दीकिन मैं सही बताता हूँ यार, मुझे लोकाट फल के बारे में कोई पता नहीं है आप लोगो पता हो, तो कमेंट करके बताईएगा लेकिन यहाँ पर आयोग ने इसी को सही उत्तर माना है यह सवाल इसलिए सामिल किया गया है, क्योंकि थोड़ा सा आपको प्रमित कर सकता है इसलिए इस वीडियो में इसने स्थान बनाया है याद रखेगा कि अगर इस सवाल आता है तो आप जवाब दीजिएगा लोकाट, लोकाट में लोज होता है आयरन यह प्रशुर मात्रा में पाया जाता है अकॉर्डिन टू यूपी पेस से, ठीक है आगे बढ़ते हैं मक्का में सफेद कली किस तत्य की कमी से होती है और सही जवाब आपका होगा नतरजन यानि कि नाइटोजन की कमी से मक्के में सफेद कली नामक रोग हो जाता है इंडियन इंसिचूट आप रिमोट सेंसिंग बहुत बात पुशा गया है याद रखेगा कि इंडियन इंसिचूट आप रिमोट सेंसिंग कहां पर इस्थित है A. आहमदाबाद में B. धिहरादून में S. हरीकोटा में और D. तुश्रापली में और सही जवाब आपका होगा आप्शन B हरीकोटा में है इंडियन इंसिचूट आप रिमोट सेंसिंग ओके अगला सवाल है सामान बेक्त के रख्त का pH अस्तर कितना होता है जो लोग आप चाहिच के हैं मैंनको बता देता हूँ कि pH एक इसकेल होता है जिसमें जो है अमलता और छारता यानि acidity और जो उसका basic रूप होता है दोनों के बारे में उसको differentiate किया जाता है तो यहाँ पर बताना है आपको कि सामान बेक्त का जो रख्त होता है जो blood होता है उसका pH लेबल कितना होता है A. 4.5 to 4.6 B. 6.45 to 6.55 C. 7.35 C. 7.45 D. 8.25 C. 8.35 C. तो सही जबाब यहाँ पर क्या होगा Option C होगा इसके according जो मानो का रख्त होता है वो क्या होता है वो छारी होता है ठीक है अब थोड़ी सी information में आपका इक्ष्टा दे देता हूँ देखिए एक pH skill माना जाता है जिसके बीच में एक point रखा जाता है 7 ठीक है तो 7 अगर किसी भी जो है मतलब द्रव का pH लेबल 7 है तो यह माना जाता है कि वो ना तो अमली है ना तो छारी है ठीक है जब हम दाहिनी और बढ़ते हैं यानि साथ से उपर अगर इसके value आती है तो यह माना जाता है कि यह जो है अमली है स्वरी छमप चारी है ठीक है और जब हम लोडते हैं सेवन के नीचे यानि एक लेट साइड में तो हम मानते हैं कि यह जो है अमली है तो इसके हिसाब से कर आप देखें तो जो मानो का रख्त होता है वो सेवन सो थोड़ा सा आगे बढ़ रहा है इसलिए मानों का जो रखत होगा वो छारी माना जाता है एक संख्या अपने 20 प्रतिसत से 20 अधिक है संख्या कौन सी है यह आपको पताना है अब देखे जो दिए विकल्ब है उसी में से आपको एक विकल्ब का चुनाओ करना होता है और यहाँ पर हम विकल्ब B को चुन लेते हैं एक संख्या है मान जे 25 है 25 का 20 प्रतिसत कितना होता है आपको पताईए और प्लस 20 से 20 अधिक है यहाँ पर आप देखेंगे 25 से आप 100 को कर देंगे तो क्या आएगा 5 और 20 में आप 5 जोड़ेंगे तो क्या आएगा 25 इसलिए सही विकल्ब क्या होगा option B हो गया यह दिकिसी ब्रति की परिदी 50 प्रतिसत बढ़ा दी जाए तो उसका छेतरफल कितने प्रतिसत बढ़ जाएगा तो एक बात आप यहाँ पर द्यान रखिएगा कि अगर ब्रति की परिदी कैसे निकालते हैं ब्रति की इसलिए फर्मूला होता है 2πR ठीक है अगर यह बढ़ा दी जाएगी तो इसका मतलब R में भी जो है 50 प्रतिसत की ब्रति हो जाएगी जो त्रिज्य है रेडियस है उसमें भी 50 प्रति की ब्रति हो जाएगी ब्रति का चेतरपल निकालने का फर्मूला क्या होता है पाई आर इसको आर यह आपको पता है अब यहाँ पर दो कंडिशन है मान लीजिए अब यहाँ पर 50 प्रति की ब्रति जब R में होगी पहले मान लेते हैं R है 100 और दूसरी कंडिशन में R क्या हो जाएगा 50 प्रति होगी तो R क्या हो जाएगा 150 हो जाएगा अब निकालते हैं इसमें पाई R इसको आरक साहता से जब ब्रति नहीं होई थी तब इसका चेतरपल कितना था तो इसको ऐसे निकालेंगे आप पाई इंटू 100 इंटू 100 इस तरी किस निकालेंगे और जब ब्रिद्धी हो गई यानि कि R के वल्यू 150 हो गई है तब इसकी वल्यू क्या होगी पाई इंटू 150 इंटू 150 ठीक है तो यहाँ पे बढ़त कितनी हुई तो दूनों को घटा लेंगे आप तो बढ़त होगी यहाँ पे आप इसको क्रिक्लिट कीजिएगा इसकी वैल्यू आएगी 125 00 अब प्रतित ब्रिद्धी कितनी हुई यह निकालने आपको तो बढ़ा हुआ चेत्रपल कितना है 125 00 100 से आप मल्टिप्लाई करेंगे और उसके बाद जो मूल चेत्रपल था वो कितना था 100 इंटू 100 था 100 था 100 से 100 मल्टिप्लाई यहाँ पे क्लास हो जाएगा और 2 0 से 2 0 कर जाएगा क्या बचता है आपके पास 125 जानी कि छेत्रपल में 125 प्रिद्धी हो जाएगी ओके अगला सवाल देखते हैं लड़कियों की एक पंक्ति में दिब्या बाएं से 18 अस्थान पर है तब नमरता दाएं से देखें यहाँ पे बाएं और दाएं को आप ध्यान दीजेगा क्योंकि इसी से सवाल सही और गलत ही हो जाते हैं यादि नमरता को पाँच अस्थान दाएं पर के अस्थाफित किया जाता है तब दिब्या की इस्तिती नमरता के तुरंत दाएं हो जाती है तो पंक्ति में कुल कितनी लड़किया है यह आपको बताना है फ़राब डीटेल में आपको समझा देता हूँ देखें यहाँ पे क कंडिशन क्या भंड रही है कि जो नमरता है तो नमरता जो है वो दाएं से अस्थान पर है और जब यहाँ पाँच अस्थान जो है दाएंट मतलब की नमरता को हटाया गया है तो इसका मतलब यह होगा कि पांच अस्थान तो इसका मतलब क्या होगा इसके पहले चार अस्थान पहले थी एक दो तीन चार ठीक है तो दिब्या की सिति कहां पे है पहले यहां पे थी दिब्या ओके अब यहां पर दाएं से इसकी सित्री बारहमी थी, यानि कि अगर हम इसको calculate करें तो क्या होगा, जो दिब्या की यह position है आप देख पा रहे हो, इसके पहले एक, दो, तीन, चार, पाँच, तो यह total जो लड़कियों की संख्या हो गई, क्योंकि इसी के according यहाँ पे, आपको सारी चीज़े calculate कर क्योंकि साथ अस्थान घड़ जाती है, अब यह real लड़कियों की संख्या हो जाएगी, 18 हो जाएगा और यहाँ पे 5 हो जाएगा, और यहाँ पे आपका आजएगा 23, ठीक है, तो 23 आपका यह हो गया answer, ओके, तिस तरीके से option D आपका यहाँ पे सही होगा, next question देखते हैं, और यहाँ पे सही जवाब आपका क्या होगा, option B उत्तर प्रदेश, और इस कानुन को नाम क्या दिया गया है, UP कोका नाम दिया गया है, ठीक है, इसका full farm क्या होगा, UP से आप पता है, उत्तर प्रदेश, और कोका का जो full farm होगा, उसको आप जाने जिए, control of organized crime, control of organized crime, ठीक है C-O-C-A, ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, मिसन संभो, इसका नाम आपने सुना होगा, मिसन संभो, इसमें एक लाग सोचले का बनाने का लगश रखा गया था, किस राज में सुरू किया गया था, A. उत्तर प्रदेश, B. असं, C. हर्याणा, D. बिहार, और यहाँ पे सही Next Question देखते हैं, उत्तर प्रदेश दिवस, प्रतिवस किस दिन मनाया जाने की सुरूआत, उत्तर प्रदेश सरकार ने, वर्स 2018 से सुरू की है, देखिए, यह क्वेशन में ने दुबारा सामिल किया है, क्योंकि पिछली बार इसका उत्ता थोड़ा सा खसायत गलत हो गया था तो आपको बता दों कि इसी वर्स इसकी सुरूआत की गई है, और प्रति वर्स 24 जन्वरी को उत्तर प्रदेश दिवस के रूपे मनाया जाएगा, तो 2018 को यह पहला आयोजन था, अब 2019 में इसका दूसरा आयोजन होगा, 24 जन्वरी को UP Day, ओके, आगे बढ़ते हैं, गणित क पुरुसकार की सुरुआत हुई थी, 2001 से नार्वे के द्वारा यह दिया जाता है, और बहुत ही प्रतिश्ठित पुरुसकार है, अब 2018 का पुरुसकार किसको मिला है, तो मिला है, option B, Robert Langlands को मिला है, ठीक है, तो देखिए, इसका जवाब अगर आपको पता था, तो आप वितरण, और सही जवाब आपका क्या होगा, यहाँ पर, option B, सौर उर्जा से सम्मझेंद है, आपकी कुसुम, इसकी घुषड़ा इसी वर्स बजट में अरोण जेटली ने की थी, और उनका ये कहना था कि, 2022 तक जो अदेश में लगबग साड़े, तीन करोन पंप ऐसे और इसके लिए किसान को मात 10% ही खर्च करना होगा, बाकी चीजें जो बाकी का धन होगा, उन्हें अनुदान के रूप में उपलब्द होगा, ठीक है, और यहाँ पर मैं आपको यह चीज़ और बता देता हूँ, सही बीकप तो आपको पता चल गया, option B है, कुसुम का फु हो गया आपका महा अभियान, किसान, उर्जा, सुरक्षा व उत्थान, महा अभियान, तो इसके परह परह रक्षर को लिया गया, और उससे आप कुसुम नाम दे दिया गया इसे, ठीक है, किसान, उर्जा, सुरक्षा व उत्थान, महा अभियान, 2022 तक लगबग साड़े 3 करो है ठीक है तीन करोण पानी की जो पंप होंगे किसानों के वो सोरर से चलेंगे यह लक्ष रखा गया है और अभी स्मॉक्टिस का यंतिम सवाल है काफी इंप्रोटेंट भी है ग्लोबल टैलेंट कंप्टिटिव इंडेक्स 2018 में भारत का अस्थान कौन सा है और इसका सभी जबाब क्या होगा इसका सभी जबाब है ऑप्टिव इसको यहां पर साइलेंट बाना जाता है इसलिए इसको स्वीजर लेंड नहीं स्वीजर लेंड पढ़ते हैं ठीक है और आपको बता दें कि यह जो ग्लोबल टैलेंट कंप्टिटिव इंडेक्स होता है यह कौन जारी करता है तो यह डबलू इफ वर्ड एकोनॉमिक फोरम की जब बैठक होती है प्रतिवस्ट तो पहले ही दिन यह लिस्ट चारी की जाती है जिसको ग्लोबल टैलेंट और आपको पता होनी चाहिए तो फ्रेंस उम्मीद करता हूँ कि यह मौक टेस्ट आपको काफी अच्छा लगा होगा आपके लिए काफी यूश्फूल है और निश्यत रूप से आपके लिए बहुत ही लादायक होगा आगामी परिक्षा के लिए बहुत सारे प्रस्न ऐसे है जो निश्यत रूप से इस मौक टेस्ट राएंगे यह मौक टेस्ट कांटिन्यू रहेगा और आपने अगर अभी तो चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजिए बेल आइकान को आउन कर लिजिए ताकि जैसे ही नया वीडियो अपलो